क्या कभी आपने ये कारण जानने की कोशिश की कि आपकी अच्छी, आपकी बेहतर सैलरी की जॉब आपको एक अच्छी कंपनी में जॉब क्यों नहीं मिल पाती? क्या कभी आपने ये जानने की कोशिश की कि आपको बढ़िया सैलरी की जॉब या परमानेंट जॉब या कंपनी पेरोल जॉब क्यों नहीं मिल पाती? तो आज उन्हीं सभी रीजनों पर हम बात करेंगे और साथ ही साथ मैं जो बताने वाला हूँ इन पाँच मुख्य बातों को अच्छे से रट्टा मार लेना, यानी कि कह सकते हो Interview पर जाने से पहले अगर ये पाँच बातें आपने अच्छे तरीके से रट्टा मार ली या आपने अच्छे तरीके से इन पाँच बातों पर गौर कर लिया तो यकीनन बता रहा हूँ आपका हंड्रेड परसेंट हाथों हाथ आपका सिलेक्शन होगा। उससे भी बड़ी बात, जानदार कंपनी आपको मिलेगी। उससे भी बड़ी बात, बिंदास आपको सैलरी मिलेगी। जी हाँ दोस्तों, पाँच बातें आपको बताने वाला हूँ, कोशिश करूँगा पूरी डिटेल के साथ बताने की। और सबसे बड़ी बात, ये पाँच बातें रट्टा मार लेना हमेशा Interview पर जाने से पहले ये पाँच बातें अगर आपने याद रख ली या आपने रट्टा मार ली तो कभी भी आप पहले तो मात नहीं खाओगे। दूसरी बात, कभी आप 10, 15, 20, 25 हजार रुपए की सैलरी के लिए आप तैयार भी नहीं होंगे, क्योंकि आपका कॉन्फिडेंस लेवल सातवें आसमान पर। जी हाँ, बिल्कुल सही बता रहा हूँ। सबसे पहले पाँच रीजन, पाँच कारण और पाँच मुख्य बातें आपको बताने वाला हूँ, समझने की कोशिश करना। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर देना और साथ ही साथ वीडियो को शेयर कर देना, क्योंकि ये वीडियो आज एक साल बाद, दस साल बाद, बीस साल बाद, पचास साल बाद सभी के काम आने वाली है। Ever Green video आप सभी के लिए बताने वाला हूँ। और साथ ही साथ आपका समय ज्यादा नहीं लूँगा, पूरी जानकारी के साथ आपको बताना चाहूँगा। सबसे पहली बात, किसी भी कंपनी में, किसी भी बढ़िया रेपुटेड कंपनी में अगर आप जा रहे हैं तो सबसे पहली बात आपका रिज्यूमे अपडेट, आपका बायोडाटा अपडेट होना चाहिए, अट्रैक्टिव होना चाहिए। कैसे? क्योंकि आप हमेशा, मैं आप सभी से कहता रहता हूं, first impression is a last impression. पहला आपका सीवी ही इफेक्ट करता है, सामने वाले एचआर के पास जाता है, वो आपके सीवी के आधार से आपकी औकात कह सकते हो, आपकी नॉलेज, आपके ज्ञान और आपकी सारी बातों को ऑब्जर्व कर लेता है। तो कहते हैं updated CV, updated resume, updated biodata होना बहुत ज्यादा जरूरी है। दूसरी बात दोस्तों, ऐसा नहीं कि जैसे मैं वीडियो बना रहा हूँ टी शर्ट पहनकर, जींस पहनकर, ऐसा नहीं करना है। फॉर्मल ड्रेस, क्लीन सेव, अच्छे तरीके से बिल्कुल फॉर्मल ड्रेस, टाई लगाकर, एक ऐसे के बिल्कुल सादा जीवन, उच्च विचार, simple living, high thinking. It means first impression is a last impression. पहला इंप्रेशन ही आपकी body language, personality development, it means formal dress, shirt और पैंट।
ऐसा नहीं होना चाहिए कि सामने का बटन आपका बॉयज जो जाते हैं कि लफंगागिरी टाइप में या फिर दोस्त समझने की कोशिश की है। फॉर्मल ड्रेस में जाना बहुत ज्यादा अनिवार्य है, क्योंकि आप एक हाई प्रोफाइल के लिए जा रहे हो और आप एक reputed one of the best कंपनियों में जॉब के लिए जा रहे हो, क्योंकि बढ़िया सैलरी ऐसी ही रेपुटेड कंपनियां ही दे सकती हैं, कोई भी नॉर्मल कंपनी आपको इतना अच्छी सैलरी नहीं दे सकती। तीसरी बात, बार बार मैं आपको कह रहा हूं, वीडियो में बोला होगा, first impression is a last impression. It means तीसरी जो बात है सेल्फ इंट्रो, सेल्फ इंट्रोडक्शन। आपका जो इंट्रोडक्शन होना चाहिए, आप जो पहली बार में बोलोगे कॉन्फिडेंट तरीके से विश करना होगा और आपका इंट्रोडक्शन बहुत ज्यादा अट्रैक्टिव होना चाहिए, कंफ्यूजन वाला नहीं होना चाहिए कि आप रिज्यूमे पर लिख रहे हो कि रीडिंग बुक्स और आप बता रहे हो अपनी हॉबी में और कुछ बता रहे हो। तो सिंपल, आसान और कॉन्फिडेंट के साथ बोलना है। चौथी बात, बी पॉजिटिव, नर्वस नहीं होना है, ओवर कॉन्फिडेंस भी नहीं रखना है, ओवर थिंकिंग भी नहीं करनी है, ओवर पॉजिटिव भी नहीं होना है। प्रोफाइल के अकॉर्डिंग, एचआर के अकॉर्डिंग सिर्फ उतना ही बातें करो जितना सामने वाला पूछ रहा है। तो चार बातें हो चुकी है, पांचवी बात हमेशा जरूरी है, रट्टा मान लेना इस बात को। आपको हमेशा ध्यान रखना है कि आप किस कंपनी के लिए जा रहे हो, उस कंपनी के बारे में थोड़ा बहुत पढ़िए, कब कंपनी स्टार्ट हुई, ऑनर कौन है वहां के, क्या कंपनी का प्रोसेस है। It means मेरा कहने का मतलब यह है प्रोफाइल नॉलेज। किस जॉब के लिए जा रहे हो, कॉल सेंटर के लिए जा रहे हो, कॉल सेंटर के बारे में पढ़िए। बीपीओ के बारे में जा रहे हो, बीपीओ के बारे में पढ़िए। केपीओ के बारे में जा रहे हो, केपीओ के बारे में पढ़िए। होंडा कंपनी के बारे में जा रहे हो, होंडा के बारे में पढ़िए। एलपीओ के बारे में जा रहे हो, एलपीओ के बारे में पढ़िए। अकाउंटेंट के लिए जा रहे हो, अकाउंटेंट की अच्छी नॉलेज होनी चाहिए, यानी कि पढ़िए। दो दिन लेट जाइए लेकिन अच्छे तरीके से प्रोफाइल नॉलेज होना अनिवार्य है। ये पांच बातें रट्टा मार लीजिए, पक्का यकीनन मैं आप सभी को कह रहा हूं, कभी नहीं मात नहीं खाओगे कभी भी। और कॉन्फिडेंस लेवल हाई, बहुत ज्यादा ऊंचा हो जाएगा आपका कॉन्फिडेंस लेवल, और दुनिया से बातें कर सकते हो, आंख से आंख मिला सकते हो। आईज कॉन्टैक्ट हमेशा कंपलसरी होना चाहिए। ऐसा नहीं, देखिए मैं आपसे वही चीज बता रहा हूं, मेरा आईज कॉन्टैक्ट आपसे बना हुआ है, लेकिन मैं कभी-कभी नीचे देखता हूं क्योंकि भाई यहां पे लिखा होता है और मुझे रट्टा मारना पड़ता है। वीडियो एडिटिंग नहीं कर रहा हूं, वन शूट वीडियो बना रहा हूं एक ही बार में, कोई इसमें कट नहीं लगेंगे वीडियो में, ना ही लग रहे हैं। पिछले टाइम दो महीने से मैं वीडियो शूट कर रहा हूं, छह मिनट, सात मिनट, दस मिनट, बीस मिनट की जो भी बना पा रहा हूं, शायद कुछ उसमें गलतियां भी हो रही होंगी, मैं समझ सकता हूं, बट मैंने जो सोचा हुआ है जब तक वहां तक नहीं पहुंचूंगा, आप सभी के लिए ऐसी ही वीडियो का सामना करना पड़ेगा, आप सभी को यही चीजें जाननी पड़ेंगी। कमेंट में जरूर बताइए वीडियो कैसी लगी, और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ये पांच बातें हमेशा जिंदगी में आपको याद रखनी है। अगर आपका एज क्राइटेरिया क्या है, बड़ी बड़ी कंपनियों में ये मैटर नहीं करता है, पेरोल जॉब के लिए स्पेशली नहीं करता है, परमानेंट जॉब के लिए बहुत कम करता है। हाँ, ट्रेनिंग व्रेनिंग होता है तो उस चीज के लिए क्राइटेरिया फिक्स किया जाता है, बट ठेकेदार के लिए तो आप समझदार हो मुझसे कई गुना ज्यादा, क्योंकि आप कंपनियों में जा रहे हो, आप वहाँ का ज्ञान ले रहे हो, और मैं घर पर बैठे बैठे आप सभी को ज्ञान दे रहा हूँ, क्योंकि मैं भी लगभग 12 से 14 साल आपकी तरह ही घूमा हूँ। तो ये बातें अच्छे तरीके से रट्टा मार लेना, दिमाग में रख लेना, हमेशा याद रखना, लोगों को भी जागरूक करना, वीडियो को शेयर करना। मिलते हैं आपसे बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।